नंगी धरती करे पुकार व्रक्ष लगाकर करोशंगार ऐसी कई लाइने जो दिल को छू जाती हैं वो फोरेस्ट्री टेनिंग सिस्ट्यूट कैमपस में कई बोर्डों पे लिखी है जिससे फोरेस्ट काट और फोरेस्टर अधिकारी अपनी ट्रेनिंग को पढ़के शुरू क करते हैं उत्तर प्रदेश के कानपुर में संस्थान के इस खुपसूरत कैमपस में वो सारे संसादन और सुविदाय हैं जो एक प्रेनिश को भविश्च के लिए त्यार करती हैं तो चलिए हमारे साथ इस सफर पर मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से एक छोटा सा ओवर् सबसे पहले आप पहुंचते हैं एंटरंस गेट पे जहां पर आप अपना नाम परपेस ऑफ विजट बता कर पूरी जानकारी ले सकते हैं और कैमपस में प्रवेश करते ही कैमपस के चस्ट सामने कैमपस की सबसे पुरानी बिल्डिंग कैमपस का मेन ओफिस दिखाई देता है और ऑफिस में प्रवेश करते ही चस्ट लेफ्ट में डारीकтर ऑफिस होता है और डारेक्टर ऑफिस में FTI और FTI से जुड़े सारे इमपुर्टनिट डिसिजिन लिए चाते हैं और इस कैमपस के सुरुवात से लेके अब तद डारीक्टरों का डारेक्टर ऑफिस यही और वहीं ऑफिस के दूसरी ओर इसी कैंपस में ऑडिटोरियम भी है जो फॉरेस्ट्री ट्रेनिंग इंसिट्यूट का इंपॉर्टेंट हिस्सा भी है इस ऑडिटोरियम में साड़े तीन सो से भी जादा लोग एक बार में बैठ सकते हैं ट्रेनीज के सारे कल्चर और एंटर्टेनिंग प्रोग्राम जैसे फेस्टिवल, सेलिबरेशन और सभी इंपॉर्टेंट फॉंक्शन इसी ओडिटोरियम में होते हैं कई कोर्सिस के इनॉग्रल और वैलिट्रिक्टरिक फॉंक्शन यहीं कंड़क्ट किये जाते हैं और ट्रेनीज को इस कैंपस में फर्स्ट क्लास, जिम, स्मार्ट क्लास जैसी सारी फैसिलिटीज प्रोवाइड कराई जाती है और इस बिल्डिंग के थोड़ी ही दूर इस कैंपस का में केस्ट हाउस है इसका नाम अधिकारी चात्रावास है इस चात्रावास में सीनियर विजिटिंग फैकल्टी और कैंपस के गेस्ट के रहने की सारी फैसिलिटीज उपलब्द है इस चात्रावास में लेक्चर हॉल्स, सैमिनार हॉल्स, गेस्ट डाइनिंग हॉल्स, कम्प्यूटर रूम, लाँज, मैस जैसी सारी फैसिलिटीज उपलब्द है और ये पूरा केंपस हाई क्वालिटी कैंपरो से लेस है वही प्लेग्राउंड, एंड क्लब, स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स, इतनी सारी करिकुलर एक्टिविटीज, फिक्नेस और एक आत्मिस्वास वाली एक्टिविटीज मानी जाती है और पास ही प्लेग्राउंड में ट्रेनीज अपने मनपसंद के स्पोर्ट्स खेल सकते हैं तो दोस्तो ये था फॉरेस्ट ट्रेनिंग इंसिट्यूट का टूर हमें उमीद है कि कानपूर में इस्थित ये कैंपस के फर्स्ट क्लास इंफ्रास्ट्रक्शर और ट्रेनिंग फैसिलिटीज को देखकर आप भी उतने ही इंप्रेस हुए होंगे चितने की हम ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर कीजेगा धन्यवाद